हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं बनाने वाली हूं ब्रेड से बहुत ही टेस्टी सा मिठाई, जिसका नाम है bread malai roll. आप इसे मलाई Mawa roll भी बोल सकते हैं। और ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए हम आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। Bread malai roll बनाने के लिए मैं यहाँ गैस पे रखी हूँ एक पैन, और पैन में हम सबसे पहले डालेंगे दूध, जिसका हम बनाएंगे रबड़ी। तो दूध मैं यहाँ पे करीब एक लीटर जितना इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना हो तो आप ज़्यादा दूध का इस्तेमाल करें, क्योंकि दूध जब हम रबड़ी बनाते हैं तो दूध सूखने के बाद बहुत कम हो जाता है, तो आप ज़्यादा दूध ले लें अगर आपको ज़्यादा बनाना हो तो। और अब हमें दूध में बॉयल आने देना है और ये देखिए दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। तो हम दूध को लो टू मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। बस इसको बीच बीच में चलाते रहें ताकि इसमें ज़्यादा मलाई ना पड़े। और जैसे ही बॉयल आ जाएगा उसके बाद हम इसमें डाल देंगे केसर। तो अगर आपके पास केसर हो तो आप डाल दें या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और बस इसी तरह से हमें इसे चलाते रहना है और साइड साइड से जो दूध जम रहा है उसे छुड़ाते रहेंगे हम। और ये देखिए जैसे ही दूध थोड़ा सा गाढ़ा होने लगा था उसके बाद मैं यहाँ पे एक चम्मच मिल्क पाउडर डाल दी हूँ ताकि दूध और जल्दी गाढ़ा हो जाए। अगर आप चाहें तो दूध पाउडर को अलग से भी घोल के डाल सकते हैं। आप थोड़ा सा गुनगुना दूध या थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लें और उसमें घोल के डाल दें। डायरेक्ट दूध में डालने से कभी-कभी गांठें बन जाती हैं, लेकिन यहाँ पे देख लीजिए मेरी गांठें नहीं बनी हैं, अच्छे से घुल गया यहाँ पे। लेकिन रिस्क क्यों लेना, आप चाहें तो उस तरह से भी कर सकते हैं। और बस इसी तरह से हमें इसे पकाते रहना है दूध को, जब तक ये अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए, रबड़ी ना बन जाए। और अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ चीनी। तो चीनी मैं यहाँ पे करीब पाँच से छः चम्मच करीब जितना ही डाली हूँ। बहुत ज़्यादा चीनी नहीं डालना है हमें, क्योंकि दूध वैसे भी मीठा होता है तो गाढ़ा होने के बाद और भी ज़्यादा मीठा हो जाता है। और मैं यहाँ पे थोड़ा सा कलर के लिए फूड कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये लेमन येलो फूड कलर है और ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो बिना कलर का भी बना सकते हैं। और अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ थोड़ा सा इलायची पाउडर टेस्ट के लिए। और इसके बाद अब हम रबड़ी को दूसरे साइड पकने के लिए रख देंगे। और यहाँ पे रख रही हूँ मैं दूसरा पैन जिसमें हम बनाएंगे मावा। और मावा बनाने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक कप दूध। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना हो तो आप यहाँ पर भी दूध का इस्तेमाल ज़्यादा करें। तो मैं यहाँ पे एक कप डाली हूँ और यहाँ पे एक चम्मच डाल दे रही हूँ चीनी। और चीनी इसमें ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि हम इसमें अभी मिल्क पाउडर ऐड करेंगे, वो भी मीठा होता है, दूध भी मीठा है, तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ पाँच से छः चम्मच करीब जितना मिल्क पाउडर।
और हमें मिल्क पाउडर डालने के बाद तुरंत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि गांठ ना पड़े। आप चाहें तो इसे विस्कर की सहायता से मिक्स कर लें, उससे आसानी से मिक्स हो जाता है और गांठें भी नहीं बनती हैं। और ये देखिए दूध पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है दूध के साथ और गाढ़ा भी हो गया है। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच घी। और घी डालने के बाद हम फिर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें इसे अच्छे से चलाते रहना है ताकि ये चिपके ना, क्योंकि ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है क्योंकि हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड किए हैं। और ये देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है दूध। बस इसी तरह से हम चलाते रहेंगे। ये देखिए मावा हमारा बनके तैयार हो गया है। तो मैं इसे थोड़ी देर के लिए और पका लूँगी ताकि और भी ज़्यादा अच्छे से जम जाए। ये देखिए हमारा मावा तैयार हो गया है, आप लोग को दिख रहा होगा। तो चलिए अब हम कर देते हैं गैस को बंद और इसे रख देते हैं साइड में। और अब हम फिर से रबड़ी को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए रबड़ी भी बन के तैयार हो गई है। तो अब इससे ज़्यादा अभी हम इसे गाढ़ा नहीं करेंगे। तो बस मैं लास्ट में यहाँ पे डाल दे रही हूँ इसमें ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं यहाँ पे डाली हूँ बादाम, काजू, पिस्ता और थोड़ा सा यहाँ पे डाल रही हूँ मैं चिरौंजी दाना, जिससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। बिल्कुल आपको लगेगा जैसे आप होटल से लेके आए हो उस तरह से, क्योंकि होटल वाले भी स्वीट्स में रसमलाई हो या इस टाइप का कोई भी रबड़ी वाला मिठाई हो तो उसमें चिरौंजी दाना ज़रूर डालते हैं, तो उससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। और ये देखिए रबड़ी बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो चलिए हम गैस को कर देते हैं बंद और इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पे निकाल ली हूँ। तो चलिए अब हम इसे फ्रीज़ में रख देते हैं। और उसके बाद मैं यहाँ पे ले ली हूँ ब्रेड और ये जो मावा हम बना के तैयार किए हैं। तो सबसे पहले हमें ब्रेड को ले लेना है चकले पे और इसे हमें हल्के हाथों से बेल लेना है। और यहाँ पे आप ताज़े ब्रेड का इस्तेमाल करें। अगर एक दो दिन पुराना हो जाता है ब्रेड तो वो आसानी से नहीं बनता है, थोड़ा सा दिक्कत होता है, बन जाता है लेकिन थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो इसलिए आप ताज़ा ब्रेड का इस्तेमाल करें, उससे बहुत आसानी से बन जाएगा। ये देखिए फटने लगे हैं मेरे ब्रेड, एक दो दिन पुराने हो गए थे इसलिए मैं आप लोग को बता रही हूँ। और इसे बेलने के बाद हम इसके साइड को काट के निकाल देंगे। ये देखिए जो ब्राउन वाला पार्ट है उसे हम निकाल देंगे काट करके।
ये देखिए, उसके बाद अभी हमें मावा ले लेना है, उसका हम रोल बना लेंगे। तो आप दोनों हाथों से इसे रोल बना लें इस तरह से। उसके बाद हम इसे ब्रेड पे किनारी पे रख देंगे और दूसरे साइड किनारी पे हम या तो पानी लगा देंगे या फिर हम थोड़ा सा रबड़ी लगा देंगे, जिससे हमें फोल्ड करने में आसानी हो। जब हम इसे फोल्ड करें तो अच्छे से सील हो जाए, इसलिए यहाँ पे आप चाहे तो रबड़ी लगा दें या फिर पानी लगा दें। और उसके बाद हमें एक साइड से जहाँ पे हम मावा रखे हैं उधर वहाँ से हमें दोनों साइड से किनारी को पकड़ के और इसे अच्छे से हमें फोल्ड करना है। और ये हमें रोल का शेप दे देना है इसे। और ये देखिए हमारा एक रोल बन के तैयार हो गया है। और ये देखिए ब्रेड थोड़ा सा पुराना था तो ब्रेड टूटने लगे हैं यहाँ पे, लेकिन कोई बात नहीं, तैयार हो गया है। इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे। और ये देखिए हमारा तीन रोल बन के तैयार हो गया है। ये देखिए यहाँ पे रोल बन के तैयार हो गए हैं। रबड़ी भी थोड़ी ठंडी हो गई है, तो चलिए हम रोल के ऊपर से रबड़ी डाल देते हैं। तो बस इसी तरह से हमें सारे रोल पे रबड़ी को अच्छे से फैला देना है, डाल देना है। और आप लोगों को bread malai roll की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी। और ये देखिए हमारा bread malai roll बन के तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे तुरंत भी सर्व कर सकते हैं या फिर कुछ देर के लिए इसे फ्रीज में रख दें। और ये देखिए बाकी मैं एक्स्ट्रा जो बनाई थी उसको भी दूसरे प्लेट में निकाल ली हूँ। और इसे निकालने के बाद हम ऊपर से फिर से इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स, जिससे इसका लुक और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो आप इसे फ्रीज़ में रख के एक एक से दो घंटे के लिए रख दें ताकि ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। फिर मिलेंगे एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।